नमस्कार दोस्तों आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल वुकॉम्स आफ एससी में आज के इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं कि आप टीटी कैसे बन सकते हैं इंडियन रेलवे के अंदर यानि की ट्रैवलिंग टिकट एक्जैमिनर इसका एक्जैम रेलवे कर बाता है और आज के इस वीडियो में हम सारे डाउट्स क्लियर करेंगे कि टीटी बनने के लिए क्या योगिताएं चाहिए और क्या प्रोसीजर है इसके लिए और एलिबिटी कंडिशन्स क्या है एज क्या है तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ग्रुप C की पोस्ट है ये और रेलवे रेक्रुट्मेंट बोर द्वारा इसका एक्जैम करा जाता है रेलवे के कई बोर्ट्स हैं जैसे कि इलहाबाद पटना भोपाल और ये सारे बोर्ट्स मिलकर इसका एक्जैम कराते हैं पे स्केल होता है इसका बावन सो से लेके बीस हजार दोसों का और का के लिए eligible हैं और आप इस exam को दे सकते हैं बात करते हैं अगर age की तो age का criteria है 18 साल से लेकि 27 साल तक लेकिन जिन बच्चों की age जादा है तो परिशान मत हो ये क्योंकि age relaxation इसमे government rules की according apply होता है अगर आप किसी category से belong करते हैं तो आप इस direction ले सकते हैं वहीं अगर syllabus की बात करते हैं इसके तो आपको त्यार करने पड़ेंगे इसके लिए तीन topic सबसे पहले त्यार करने पड़ेगी आपको reasoning क्योंकि reasoning इसके अंदर बहुत important है second है qualitative aptitude और third आता है journal awareness और journal knowledge का पार्ट ये तीन चीज़े आती हैं syllabus के अंदर exam pattern की बात करते हैं तो सबसे पहले आपका होता है pre exam tier 1 जिसके अंदर objective type paper होता है और आप उसके लिए spot list के जाते हैं इसके बाद document verification and thereafter medical test और इसके बाद आपका selection होता है इस exam में notification की बात करते हैं तो इसका notification 2018 में आने की हो समख्रमाना है और rrb की different sites को check करते रहें जैसे इलावाद बटना क्योंकि इसका notification इन sites के उपर ही release किया जाएगा अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए वीडियो को सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल वो forms of SSC और बने रही है हमारे साथ ताकि आपको ऐसी ही वीडियो फ्यूचर में भी मिलती रहें तो गुडबाई and best of luck